अरे मिलिए हमारी नई सकुबाई से। हाँ भाई सकुबाई, सकुबाई, ओ सकुबाई सुनो तो, झाड़ू तो मार दी थी मम्मा ने, फिर दोबारा से सकुबाई क्यों बन गए आप? ये देखो कितना अच्छा बच्चा है, देखो पूरी घर की साफ सफाई का तो इसी ने ध्यान रखना है बस, मम्मा तो बिल्कुल ध्यान ही नहीं रखती है ना, है ना भाई। ओ सकुबाई इधर तो देख लो, ये देखो ये कितना अच्छा बच्चा है, देखो बस खेल खिलौनों से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ झाड़ू पोछे से मतलब है। कहाँ रख रहे झाड़ू, कहाँ रख रहे हो? छोड़ो इसको, छोड़ो, झाड़ू में हाथ नहीं लगाते बेटा बच्चे, और आप झाड़ू छोड़ते ही नहीं हो। अच्छा दो मम्मा को दे दो, मम्मा कर देगी सफाई, दो। अच्छा इधर देखो, देखो, अच्छा गुड मॉर्निंग तो बोल दो सबको, बोलो गुड मॉर्निंग। रुको मम्मा झाड़ू ले लेगी आपसे। देखो अब मम्मा अगर झाड़ू ले लेगी तो फिर मम्मा ही करेगी बेटा काम ना, छेड़खानी नहीं करनी बेटा। और ये देखो मेरे ट्राईपॉड के पीछे पड़ जाता है, बस गिर जाएगा ना बेटा, फिर क्या होएगा बताओ, टूट जाएगा ना। रहने दो, मत छेड़ो उसको, मत छेड़ो, मत छेड़ो ना, गंदी बात, गंदी बात, नहीं गंदी बात। <laughs> ट्राईपॉड के पीछे पड़ गया भाई, बचाओ कोई तो बचाओ मेरे ट्राईपॉड को, आज आज कोई तो बचा लो। छोड़ दो बेटा, टूट जाएगा यश। हाँ टूट जाएगा ये, छोटे बच्चों के लिए नहीं होता बेटा, ये छोटे बच्चों के लिए नहीं होता ये। ये देखो, छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, टूट जाएगा यशो, टूट जाएगा बेटा, रहने दो।
hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और मैं हूँ यहाँ पे इस टाइम किचन में, यहीं से मैं व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। तो यहाँ पे हो रही है नाश्ते की तैयारी। तो नाश्ते में मैं बना रही हूँ आज कच्चे केले की सब्ज़ी। तो कच्चे केले की सब्ज़ी की रेसिपी मैं फ़र्स्ट टाइम शेयर कर रही हूँ, इससे पहले कभी शेयर नहीं करी है। तो कच्चे केले की सब्ज़ी बहुत कम लोग खाते हैं, कहीं कहीं जगहों पे तो जो है उनको पता भी नहीं होता कि कच्चे केले की सब्ज़ी बनती है। तो मेरे मायके में बनती है, मेरे ससुराल में नहीं बनती है। तो बस यहाँ पे मैंने केलों को काट लिया था और केलों को जब भी काटे तो पानी में ही रख के काटे क्योंकि काले हो जाते हैं। और प्याज मैंने पहले से ही काट के रख ली है। तो बस जैसे ही यहाँ पे तेल गरम हुआ उसमें मैंने डाल दी है दाना मेथी, और दाना मेथी के साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी जो मैंने प्याज काट के रखी है। प्याज को मैंने हाथ से ही काटा है, चॉपर में चॉप नहीं करी है क्योंकि थोड़ी सी मोटी मोटी सी प्याज अच्छी लगती है। तो बस यहाँ पे मेरी प्याज हो रही है और प्याज होने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है सूखे मसाले, कुटा हुआ धनिया, हल्दी, नमक, मिर्च, अमचूर, और इसको अच्छे तरीके से कर लूँगी मिक्स। और मिक्स करने के बाद अब ये जो मैंने केले काट के रखे हैं वो मैं इसमें डाल दूँगी। और केले की सब्ज़ी ना कई तरीके से बनती है, कुछ लोग इसके जो छिलक होते हैं वो निकाल के भी बनाते हैं, लेकिन हम लोग इसी तरीके से बनाते हैं। तो बस यहाँ पे इसको अच्छे तरीके से कर दूँगी मिक्स। और मिक्स करने के बाद मुश्किल से दो सीटी में हो जाएगी। और थोड़ा सा ना अगर आपको बहुत ड्राई ड्राई सा लगा तो आप हल्का सा पानी का छींटा दे सकते हैं।
तो बस यहाँ पे मेरी सब्ज़ी पक रही थी तो तब तक मैं चाय पी रही हूँ और चाय मम्मी ने बना के रखी थी, चाय हो गई थी ठंडी। तो दोबारा से मैंने इसको गर्म करा है और गर्म करने के बाद अब इसको पीऊँगी और तब तक मेरी सब्ज़ी हो जाएगी रेडी। तो बस यहाँ पे मैंने चाय पी के आई हूँ और सब्ज़ी हो गई थी रेडी तो अब जल्दी से कर लूँगी रोटी बनाने की तैयारी। और जब भी सब्ज़ी बनती है तो रोटी ही बनती है उसके साथ, क्योंकि फिर जब सब्ज़ी है तब भी अगर पराठे बनेंगे तो फिर रोज़ रोज़ पराठे नहीं खाते हैं। तो मुझे तो पराठे वैसे भी मैं पहले से नहीं खाती थी तो इसीलिए मुझे कोई इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ रहा है अब। तो क्योंकि अगर मेरी शुरू से आदत होती खूब पराठे खाने की, मीठा खाने की तो अब जैसे मेरे को थोड़ा सा जो है शुगर हो गई है तो मेरे को बहुत दिक्कत होने वाली थी तो इसलिए मेरे को कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा। तो बस यहाँ पर मेरा जो है रोटी हो गई थी तो बस नाश्ता लगा दूँगी जल्दी से। और कच्चे केले की सब्ज़ी तो मेरे को बहुत अच्छी लगती है, बहुत टाइम बाद मैंने खाई है तो बहुत ही अच्छी लगती है मुझे। तो बस सब्ज़ी हो गई थी मेरी रेडी और झटपट बन भी जाती है, कुछ ज़्यादा तामझाम नहीं होता है। और कुकर में ही बनाती हूँ मैं इसको, कढ़ाई में नहीं बनती है क्योंकि थोड़ा सा गलने में दिक्कत आती है कढ़ाई में। तो बस यहाँ पे मैं दही निकाल दूँगी और आजकल मौसम अच्छा हो गया तो दही ले लेती हूँ मैं। तो लीजिए नाश्ता भी हो गया है और नाश्ता करने के बाद मैं आ गई हूँ अपने वाले रूम में, यहाँ पे कर रही हूँ क्लीनिंग का काम और थोड़ी सी डस्टिंग भी करूँगी क्योंकि कई दिन से टाइम नहीं लग रहा था, बीच में बीमार भी हो गई थी। तो क्या होता है ना कि जब भी हम बीमार होते हैं तो पूरा जो है घर सारा अस्त व्यस्त हो जाता है। तो बस यहीं पे मैंने रजाई वगैरह समेट के रख दी और अब तो थोड़ी सी गर्मी जब से स्टार्ट हुई है ना तब से रात को रजाई को तो बिल्कुल मन ही नहीं करता है। लेकिन फिर ये लगता है कहीं हमने अभी अंदर रख दी और फिर अचानक से किसी दिन बारिश हुई और ठंड हो गई तो फिर बस दोबारा से निकालो, तो यही लगा रहता है। तो बस यहाँ पे मैं थोड़ा सा डस्टिंग का काम कर रही हूँ, थोड़ी सी धूल सी लग रही थी मुझे, वो साफ़ कर दूँगी क्योंकि ऐसा है ना तो वो इधर उधर कहीं पर भी कुछ भी चीज़ रख के और उठा के खा लेता है। तो बच्चे के साथ साफ़ सफाई का विशेष ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि बच्चों को, बच्चे जो होते हैं ना सच में बच्चों को कुछ पता ही नहीं होता है क्या खाना है क्या नहीं खाना है, कहाँ गंदा है कहाँ साफ़ है। हम बड़ों को तो ये लगता है कि हाँ भाई यहाँ पे धूल हो रही है, यहाँ पे कुछ नहीं रखना है ये, लेकिन बच्चों को नहीं पता होता। तो बस और साथ के साथ मैं ये ब्लैंकेट भी चेंज कर दूँगी। और अब जैसे मौसम सही हो रहा है ना, जैसे गर्मियों की लग रहा है कि हाँ गर्मी आ गई है, तो ये ब्लैंकेट हो गई, रजाइयाँ हो गई, बस मन कर रहा है जल्दी से आए गर्मी और बस ये सारी चीज़ें उठा के मैं रख दूँ। क्योंकि क्या होता है सर्दियों में ना तामझाम भी बहुत होता है, रजाइयाँ हो गई, ब्लैंकेट हो गई, इनको संभालना समेटना और रखना। तो और अब तो जो है ना ये इतनी सारी ब्लैंकेट भी ले लिए मैंने, तो अब इन चीज़ों को जो है ना समेट के रखना सबसे बड़ा होता है। लेने को तो चीज़ें ले लेते हैं हम लोग, लेकिन ना फिर उसको समेट के जब रखना पड़ता है ना तब बड़ी आफत आती है, क्योंकि ना इतना ज़्यादा स्पेस नहीं होता है। पहले इतने सारे कपड़े हैं, इतने सारे जो है सामान पहले से होता है और फिर नई चीज़ों के लिए जो है जगह बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है।
तो बस यहाँ पे ब्लैंकेट मैंने चेंज कर दिया है और इस रूम का काम निमट जाता है ना तो बस टेंशन फ्री हो जाती हूँ। और बस यहाँ पे मैं झाड़ू लगाने लग रही थी, तभी जो है यश ने मुझे देख लिया, झाड़ू के पीछे पड़ गया वो। तो बस उसको मैंने ये दे दिया था जो इसका पियानो है, इसके चाचू ने दिया था, तो मैंने सोचा इसी में लगा देती हूँ इसको और जल्दी जल्दी से झाड़ू मार देती हूँ। तो बस जितनी देर ये लगा रहा उतनी देर मैंने झाड़ू मारी है, क्योंकि ना बच्चों का ये रहता है उनको किसी चीज़ में अगर लगा दो तो तो वो लग जाते हैं, और अगर उनको कोई चीज़ चाहिए तो फिर वो ज़िद्दी से बन जाता है। तो यश का ये रहता है, और यश बहुत कम है ऐसा कि मैं उसको किसी चीज़ में लगा दूँ, वो कभी कभी होता है उसका ऐसा कि किसी चीज़ में लगा दिया तो वो लग गया। तो बस यहाँ पे मैंने इसका पियानो रख दिया, मैंने बोला ऊपर थोड़ी देर बैठ जाएगा, क्योंकि अभी सुबह के टाइम पे तो थोड़ा ठंडा सा रहता है बच्चे के लिए। तो बस यहाँ पे थोड़ी देर बैठेगा ये पाँच सात दस मिनट तक, बस जितनी देर बैठेगा उतनी देर ही मैं अपना काम को निपटा लूँगी। तो बस अब मैं आ गई हूँ किचन में और थोड़ी देर वो बैठा था तो मैंने मम्मी को उसके पास बैठा दिया। और अब जो है थोड़ी देर ही मेरे को ही होगी, मुश्किल से पाँच दस मिनट, फिर वो आ रहा है यहाँ पे बार बार। तो बस यहाँ पे मैं अपनी जो है गैस साफ़ कर रही हूँ और अब गैस साफ़ करने के बाद ना सारी जो है बर्तन कर दूँगी, मतलब रसोई की क्लीनिंग का काम शुरू हो जाएगा, क्योंकि जैसे ही नाश्ता निमटता है वैसे ही रसोई का काम करना पड़ता है। और बस यहाँ पे मैंने इसको जूने से ना थोड़ा सा जो स्क्रॉच ब्राइट आता है उससे हल्के हाथ से सिंपल जो है साबुन लगा के ऐसी साफ़ कर दिया, फिर गीले कपड़े से और एक बार सूखे कपड़े से, जैसे रोज़ का जो करते हैं वो कर दूँगी बस। और जो टाइल है, टाइल में छींटे पड़ जाते हैं जैसे हम कुछ भी छौंक लगाते हैं कुछ भी करते हैं, तो बस वो साफ़ कर रही थी। और यहाँ पे स्लैब जो है, स्लैब के नीचे भी थोड़ा सा जो है, यहाँ पे गैस के नीचे स्लैब पे भी थोड़ा सा हो जाता है, कुछ खाना खुना बनाते हैं गिर जाता है इधर उधर, तो बस वो कर दिया। तो यहाँ पे स्लैब वगैरह साफ़ हो गया, गैस साफ़ हो गई है। अब कर लूँगी बर्तन का काम। और थोड़ी देर के लिए तो मम्मी संभाल लेती है इसको, लेकिन ज़्यादा देर नहीं होती है। और आजकल इनको आने में भी सुबह के टाइम पे लेट हो जाता है, तो सुबह के टाइम पे ना बहुत मुश्किल होता है मेरे को काम करना। तो तभी आजकल क्या हो रहा है ना, मेरे ब्लॉग कभी-कभी जो है मिस हो जाते हैं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि मुश्किल हो जाता है। कभी-कभी अगर सिर्फ खाने की बात हो कि सिर्फ खाना बनाना है तो मैं मैनेज कर लेती हूँ, लेकिन क्या होता है ना सारे काम करने पड़ते हैं। और बच्चे के साथ तो सच्ची में एक काम जो होता है ना उसका कोई टाइम ही नहीं होता है कि कौन सा काम किस टाइम पे होएगा। तो बस यहाँ पे बर्तन का काम जल्दी से निपटा दूँगी और बर्तन का काम निपटाने के बाद जो है फिर देखती हूँ और क्या काम है, क्योंकि काम तो यहाँ पे लगे ही रहते हैं। घर पे तो किसी के भी जो है ऐसा है ही नहीं कि आराम से बैठना मिल जाए। तो बस यहाँ पे बर्तन करने के बाद मैं जल्दी से सिंक भी साफ़ कर दूँगी। सिंक जब भी हमारे घर में बर्तन मजते हैं, मतलब तीनों टाइम जब भी बर्तन मजेंगे तो सिंक ज़रूर मांजते हैं। और सिंक का जूना अलग बना रखा और यहाँ पे डेटॉल का हैंड वॉश सा रखा हुआ है जो मैंने उसी से साफ़ करती हूँ इसको। तो बस यहाँ पे जैसी ही रसोई साफ़ होएगी तो दिन का जो है सारा काम निमट जाएगा, मतलब नाश्ते तक का जो भी काम होता है वो निमट जाएगा। अब जो है दिन के खाने की जब भी तैयारी होएगी तब आएगी। अब किचन में तब तक जो है एक डेढ़ घंटे का आराम मिल जाता है।
तो बस अब मैं यहाँ पे आ गई हूँ और यहाँ पे आज मैं आप लोगों के साथ अपना स्किन केयर रूटीन शेयर करूँगी। तो यहाँ पे ये मेरे पास ममा अर्थ का मैंने विटामिन सी का फेस वॉश मंगाया था, ये मैंने आप लोगों के साथ पहले भी शेयर करा है। तो बस यहाँ पे मैं वही कर रही हूँ। और आजकल अब मौसम बदल रहा है, जैसे कि अब तो गर्मियाँ आने वाली है, तब तो रेगुलर होता रहेगा स्किन केयर। सर्दियों में क्या था कि सर्दियों में थोड़ा आलस सा भी आ जाता है और ये होता है कि नहीं रहने दो बाद में करेंगे, लेकिन अब गर्मियाँ आ रही है ना तो खुद से मन भी करता है। और ये जो विटामिन सी का फेस वॉश है बहुत अच्छा है, ये ममा अर्थ का मेरे को बहुत अच्छा लगा। ये मैंने फ़र्स्ट टाइम मंगाया है, लेकिन फ़र्स्ट टाइम में ही अब मैंने चार पांच बार यूज़ कर लिया, मेरे को बहुत अच्छा लगता है ये। और इसमें जो ऊपर जो सिलिकॉन का ब्रश है ना वो मेरे को सबसे अच्छे लगे, सबसे बेस्ट पार्ट जो है ये है। और विटामिन सी का जो है तो बहुत ही मतलब आपको फ़र्स्ट टाइम यूज़ करने के बाद ही बहुत अच्छा लगेगा कि हाँ कुछ है इसमें इफ़ेक्टिव है और बिल्कुल भी कुछ भी जो है इसमें हार्मफुल केमिकल नहीं है। आपकी स्किन अगर सेंसिटिव भी है तब भी आप यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद फेस वॉश के बाद यहाँ पे मैं कर रही हूँ स्क्रब, और स्क्रब तो मैंने सेकंड टाइम मंगाया, मेरे को फर्स्ट टाइम जब मैंने मंगाया था मुझे बहुत अच्छा लगा, तभी मैंने दोबारा इसको दोबारा री ऑर्डर करा है। तो बस यहाँ पे मैंने फेस वॉश कर लिया, उसके बाद ये स्क्रब है इसको यूज़ कर लूँगी। और इसमें ना सारे जो इंग्रेडिएंट्स है बिल्कुल नेचुरल वाले हैं। तो ममा अर्थ के प्रोडक्ट बहुत अच्छे होते हैं, मेरे को बहुत पसंद आते हैं। ये बच्चों के भी आते हैं, बेबी प्रोडक्ट भी है इनके और हम लेडीज़ के लिए भी। और इसका ना ये जितने भी प्रोडक्ट है मैन और वुमेन दोनों यूज़ कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं हम लेडीज़ का है तो अगर आप लोग मंगाते हो तो आपके हस्बैंड भी यूज़ कर सकते हैं। तो जब मैं ये यूज़ कर रही थी तो ये मेरे को कह रहे थे कि मुझे भी देना ये, तो मैंने बोला चलो आपको भी दे दूँगी, कोई नहीं, होता है ना ऐसी चीज़ें सही लगती है जो दोनों के काम आ जाए। तो बस स्क्रब भी मैंने यूज़ कर लिया और स्क्रब भी बहुत अच्छा है। और इसके दोनों तीनों जो भी मैंने प्रोडक्ट यूज़ करे हैं ना बिल्कुल भी ड्राई नहीं करते आपकी स्किन को। और तीसरा प्रोडक्ट ये है, ये मैंने आप लोगों को नहीं दिखाया क्योंकि ये अभी कल परसों ही मैंने ऑर्डर करा था तभी आया था। तो ये जो है ये मास्क है और मास्क भी इसका बहुत अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा बिल्कुल नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है इसके। जब आप इसको फेस पे लगाओगे ना तो इसकी खुशबू भी बिल्कुल नेचुरल आने वाली है बिल्कुल। और ये फेस पैक का क्या होता है, मैंने अब तक इतने सारे फेस पैक यूज़ करे हैं, बहुत सारे बहुत अच्छी अच्छी ब्रांड के, लेकिन ना मेरे को जो है मेरी स्किन थोड़ी सी ड्राई है तो क्या होता था फेस पैक लगा के हमेशा मेरी जो स्किन इतनी ड्राई हो जाती थी, खिंची खिंची सी हो जाती थी। लेकिन ये ऐसा फेस पैक है ना, इसको लगा के बिल्कुल भी स्किन ड्राई नहीं होती है और बिल्कुल ऐसे मॉइस्चराइज हो जाएगी, बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे आपने मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर रखा हो। तो बस यहाँ पे मैंने लगा लिया था ये और पंद्रह मिनट के लिए मैंने छोड़ा इसको। और ये जो मास्क है ना ये बिल्कुल टैन वगैरह निकाल देगा आपकी और बहुत ग्लोइंग स्किन हो जाएगी। तो मेरे को तो ये बहुत अच्छा लगा, आप लोग भी देखना इसको और रिव्यू देखना इसके, और पूरा प्रोडक्ट की जो है ना पूरी डिटेल दे रखी होती है ऑनलाइन, वो चेक करना बहुत ही ज़्यादा अच्छे है। और उसके बाद ना मैंने इसको वॉश करने के लिए जो है गीला कपड़ा यूज़ करा है, गीले कपड़े से जो है इसको हटा रही हूँ और बिल्कुल अच्छी तरह दस मिनट में सूख गया था क्योंकि मौसम सही हो गया ना, सर्दियों में ज़्यादा टाइम लगता है, अब गर्म सा हो गया जल्दी सूख जाता है।
तो बस यहाँ पे मैंने तीनों चीज़ें अप्लाई कर ली है और मेरे को बहुत अच्छा लगा है। बहुत ही स्किन जो है इतनी अच्छी लगने लग गई है, एकदम से फील होता है ना जैसे एकदम से, तो बहुत ही अच्छी लग रही है। तो आप लोग भी बताना कि कैसा लगा आपको मेरे तीनों प्रोडक्ट, और अगर आप लोगों को भी अच्छे लगे हो ना तो आप लोग भी अपने लिए मंगवा सकते हैं और ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है आजकल जो है online.
Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और अभी मैंने अपना जो है स्किन केयर रूटीन आप लोगों के साथ शेयर करा है, बस आके बैठी हूँ। दिन का खाना हो चुका है और आजकल खाना खाना ना खाना मुझे एक बरोबर लगता है, क्योंकि थोड़ा सा परहेज का खाना हो रहा है। परहेज का तो क्या बोलूँ, मतलब वैसे तो नॉर्मली जो सब खाते हैं वही खाती हूँ, पर यह है कि आलू नहीं खाने हैं, चावल नहीं खाने हैं और मीठा तो खाना ही नहीं है। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो ना हो गई है कि नहीं खानी। कभी कभार खा सकते हैं, डॉक्टर को मैंने दिखाया था तो उन्होंने कहा था कि आप कभी कभार खा सकते हैं। और वैसे तो आलू भी खा सकते हैं, बहुत कम क्वांटिटी में आप खा सकते हैं, लेकिन मैं बिल्कुल भी नहीं खा रही हूँ। जैसे कि ज़्यादातर सब्जियाँ आजकल जैसे सर्दियाँ हैं, सर्दियों में तो सारी हरी सब्ज़ी आती है, गोभी आती है या पत्ते वाली जितनी भी आती है सब में आलू डलते हैं। तो मम्मी और मैं नहीं खाते, इनको दे देते हैं हम। तो थोड़ी सी परेशानी तो हो रही है, लेकिन क्या करें, परहेज़ करना बहुत ज़रूरी होता है। तो वही कर रही हूँ। डॉक्टर ने भी कहा है कि अगर आप अच्छी तरह परहेज़ करोगे, वॉक करोगे, मतलब जो जो चीज़ें डॉक्टर ने बताई अगर आप वो करोगे तो हो सकता है ये आगे ना बढ़े, कंट्रोल हो जाए पहले ही। तो बस इसी चक्कर में लगी रहती हूँ। कभी कभार खाने का होगा तो डॉक्टर ने कहा है खा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन जब तक कंट्रोल हो सकता है करना चाहिए। और आजकल क्या हो रहा है कि व्लॉग करने का भी ना मेरा ज़्यादा मन नहीं करता है, पता नहीं क्यों, थोड़ा सा होता है ना कभी कभी, तो इसीलिए क्या होता है। और अभी आने वाले टाइम में भी थोड़ा सा जो है, जब तक थोड़ा सा मैं ठीक नहीं हो जाती हूँ, मतलब मेंटली तौर पे नहीं हो जाती हूँ ठीक, तो तब तक क्या है मैं थोड़ा सा जो है बीच बीच में गैप करके ही व्लॉग्स डालूँगी, क्योंकि ना सच में बहुत मुश्किल हो जाता है मेरे लिए सब चीज़ को मैनेज करना। और डॉक्टर ने कह रखा है कि बिल्कुल भी आपको स्ट्रेस नहीं लेना, अगर आप स्ट्रेस लोगे तो बिना शुगर खाए ही आपकी शुगर बढ़ जाएगी। तो इसीलिए कोई स्ट्रेस नहीं ले रही हूँ, बहुत आराम से काम करती हूँ, धीरे धीरे करके करती हूँ और किसी भी चीज़ की टेंशन नहीं ले रही हूँ आजकल। तो थोड़े दिन से तो कोशिश कर रही हूँ, लेकिन टेंशन तो हो जाती है, टेंशन कोई करना नहीं चाहता पर हो जाती है। तो बस ये अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही हूँ, जो जो डॉक्टर ने बताया वो सब फॉलो करने की कोशिश कर रही हूँ, पानी ज़्यादा पी रही हूँ। और पता है क्या होता है, जब तक हमें बोलते हैं ना कि जब तक ठोकर नहीं लगती है तब तक अक्ल नहीं आती है, तो वही चीज़ है। ये सब चीज़ें अगर मैं पहले फॉलो कर लेती, पहले स्ट्रेस ना लेती, वॉक कर लेती थोड़ा सा, या पानी ज़्यादा पीती, जो भी चीज़ है, तो ये यहाँ तक नौबत नहीं आती। पर चलो देर आए दुरुस्त आए, जो भी है। तो चलिए करती हूँ फिर इस वीडियो का एंड। और आप लोगों से थोड़ा सा सॉरी भी कहना चाहती हूँ कि रेगुलर व्लॉग्स नहीं आ रहे हैं, तो थोड़े टाइम प्लीज़ मैनेज कर लीजिए। और अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ वैसे कि व्लॉग्स डेली आए, लेकिन कभी कभार मिस हो जाता है, जैसे कल मिस हो गया था।
और कभी-कभी काम भी आ जाता है क्योंकि मेरा डायपर का बिज़नेस है, उसके वजह से थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है उस पर भी, क्योंकि अभी जो भी कोई नया बिज़नेस होता है तो उसमें टाइम थोड़ा सा ज़्यादा देना पड़ता है। तो बस अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगी, बस आप लोग इसी तरह अपना प्यार और सपोर्ट देना। तो चलिए करती हूँ इस वीडियो का एंड और फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।